हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का अपने प्रिय चैनल पर। दोस्तों, आपको बता दें जो अभी की सबसे बड़ी खबर आ रही है, जहां पीएलए सैनिकों के लिए पक्के घर और टावर डोकलाम के पास चीन बसा रहा मॉडर्न गांव, यानी फिर एक बार भारत को भड़काने की कर रहा है कोशिश China. बताएंगे दोस्तों कैसे भारत ने भी करारा जवाब दिया है चीन को, और साथ ही साथ बड़ी खबर बताएंगे जहां निर्मला सीतारमण ने अमेरिका से दे दिया pakistan करारा जवाब, कह दिया हिंदू तो दूर pakistan में अल्लाह के बंदे भी सेफ नहीं, भारत में मुस्लिम का मात्रा बढ़ा है। बताएंगे दोस्तों कैसे निर्मला सीतारमण ने अमेरिका से pakistan को धोया, और साथ ही साथ बताएंगे जहां पहली बार कश्मीर में G20 बैठक आयोजित होने को लेकर भारत के फैसले पर बौखलाया pakistan, लगी तगड़ी वाली आग। बताएंगे दोस्तों क्या कहा pakistan ने। तो दोस्तों हर तरह की जानकारी आपको बताने वाले, इसलिए बनेगा वीडियो अंत तक। और अभी खबरों में आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह अपने भारत देश का जमकर समर्थन करते हैं और मानते हैं कि मोदी है तो हर चीज मुमकिन है और भारतीय सेना विश्व में सबसे बेहतर सेना है। तो इस वीडियो को भी कर दीजिए लाइक, चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब, बेल आइकन दबाइए, साथ ही comment बॉक्स में लिख दीजिएगा जय हिंद। जी हां, तो चलते हैं पहली और सबसे बड़ी खबर की तरफ, जहां पीएलए सैनिकों के लिए पक्के घर और टावर डोकलाम के पास चीन बसा रहा मॉडर्न गांव, भारत की बढ़ सकती है टेंशन। बता दे भूटान में चीन अपने पैर जमाता जा रहा है, जो कई तरह से भारत के लिए चिंताजनक है। खबर है कि भूटान में आमो चू नदी घाटी में चीन की ओर से बड़े पैमाने पर निर्माण को लेकर भारतीय सेना ने गंभीर चिंता व्यक्त की है। अमोचू रणनीतिक रूप से अहम डोकलाम पठार के पास स्थित है, जहां से भारत का सिलीगुड़ी कॉरिडोर चीन की पीएलए यानी पीपल्स लिबरेशन आर्मी की सीधी रेखा में है। ये भारत चीन भूटान डोकलाम ट्राई जंक्शन से बमुश्किल कुछ ही दूरी पर है, जहां बीजिंग के सड़क निर्माण को लेकर 2017 में भारत और चीन के बीच सैन्य गतिरोध हुआ था। इंडिया टुडे को मिली कुछ एक्सक्लूसिव तस्वीरें अमोचू में कम्युनिकेशन टावरों के साथ साथ पीएलए के सैनिकों के स्थायी ठिकानों को दिखाती है। रिपोर्ट के अनुसार पीएलए के हजारों सैनिकों के रहने के लिए हाल के महीनों में लगभग हजार अस्थायी सैन्य शेड्स के साथ साथ कई अस्थायी शेड बनाए गए हैं। डोकलाम में भारतीय सेना की ओर से कड़ी जवाबी कार्रवाई के बाद पीएलए एक वैकल्पिक रास्ते के माध्यम से वहां पहुंचने का प्रयास कर रही है ताकि वो डोकलाम के पश्चिम में भारतीय सुरक्षा को चकमा दे पाए। भारतीय सैन्य योजनाकारों का मानना है कि डोकलाम के पश्चिम में चीन के कब्जे वाले भूटानी क्षेत्र में किसी भी गतिविधि से भारत के सुरक्षा हितों को खतरा हो सकता है। भारतीय सुरक्षा विशेषज्ञों का कहना है कि डोकलाम पठार पर नियंत्रण से चीन को सामरिक लाभ मिलेगा। भूटान और सिक्किम के बीच स्थित चुंबी घाटी के दृश्यों के अलावा डोकलाम पठार से दक्षिण में रणनीतिक रूप से महत्वपूर्ण सिलीगुड़ी कॉरिडोर भी दिखाई देता है, जिसे भारत का चिकन नेक भी कहा जाता है। वैसे में दोस्तों भारत ने चीन को क्या जवाब दिया है आपको आगे बताएंगे। साथ ही साथ बड़ी खबर बता दें, जहां हिंदू तो दूर pakistan में अल्लाह के बंदे भी सेफ नहीं, भारत में बड़े मुस्लिम। निर्मला सीतारमण ने यूं ही नहीं धोया। बता दें भारत की वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण इस समय अमेरिका में है। सोमवार को Peterson Institute for International Economics यानी पीआईआईई में दिया उनका एक बयान सुर्खियों में है। अपने संबोधन में उन्होंने पड़ोसी देश pakistan को पूरी तरह बेनकाब कर दिया। भारत से तुलना करते हुए उन्होंने कहा कि देश में अल्पसंख्यक समुदाय पड़ोसी मुल्क pakistan की तुलना में बेहतर कर रहा है। उन्होंने पश्चिमी मीडिया के दावों को खारिज करते हुए कहा कि भारत में दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी मुस्लिम आबादी रहती है और उनकी संख्या लगातार बढ़ रही है। अगर उनका जीवन संकटग्रस्त होता या सरकार के समर्थन से उनके लिए मुश्किलें पैदा की जा रही होती तो क्या उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद से मुस्लिम आबादी में इजाफा होता? pakistan की तुलना में भारत के अल्पसंख्यक अच्छी स्थिति में है और फल फूल रहे हैं। बता दें कि निर्मला सीतारमण ने कहा कि भारत के दो हिस्सों में विभाजित होने के बाद pakistan अस्तित्व में आया। pakistan ने खुद को एक मुस्लिम देश घोषित किया और कहा कि अल्पसंख्यकों को संरक्षण दिया जाएगा। हर अल्पसंख्यक समुदाय की संख्या सिकुड़ती जा रही है, यहाँ तक कि कुछ मुस्लिम समुदाय भी संकट में है। उन्होंने कहा कि pakistan में शिया और अन्य समुदायों के खिलाफ हिंसा की घटनाएं दर्ज की जाती हैं, लेकिन भारत में हर वर्ग के मुसलमान अपना बिजनेस कर रहे हैं और उनके बच्चे पढ़ लिख रहे हैं। सरकार उन्हें फेलोशिप भी दे रही है। साथ ही साथ दोस्तों निर्मला सीतारमण ने पीआईआईई के अध्यक्ष एडम एस पोसेन को जवाब देते हुए कहा कि भारत में जो हो रहा है उस पर एक नजर डालिए, ना कि उन लोगों द्वारा बनाई जा रही धारणाओं को सुने जो जमीन पर गए तक नहीं है और रिपोर्ट पेश कर रहे हैं। यानी कि pakistan ने भारत में जा करके उन चीजों का आकलन नहीं किया, लेकिन बाहर से ही बैठे बैठे अंदाजा मार रहा है। ऐसे में दोस्तों pakistan को बहुत बुरे तरीके से लताड़ा है भारतीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण जी ने। साथ ही साथ दोस्तों ऐसे में सबसे बड़ा सवाल यही है कि भारत में मुस्लिम समुदाय फल फूल रहा है, पल रहा है, अच्छे खासे बिजनेस भी कर रहे हैं दोस्तों, और उनकी जनसंख्या भी भारत में बढ़ रही है, लेकिन उसके बावजूद भी pakistan अपने कदमों पर खरा नहीं उतरा और आज अल्पसंख्यकों की मात्रा यानी खास करके हिंदू समुदाय की मात्रा लगातार pakistan में घटती जा रही है। क्या अब ऐसे में pakistan को जवाब नहीं देना चाहिए? आप लोग क्या कहते हैं दोस्तों, अपनी राय अवश्य दीजिएगा। चलते हैं एक और खबर की तरफ, जहां सुखोई राफेल एफ सिक्सटीन एक साथ गरजेंगे भारत ग्रीस के फाइटर जेट। पाकिस्तानी दोस्त तुर्की तक मचेगी दहशत। बता दें अगले दस दिनों तक ग्रीस और भूमध्य सागर के भारतीय वायुसेना यानी आईएएफ के ताकतवर फाइटर जेट सुखोई थर्टी के साथ ग्रीक एयरफोर्स के एफ सिक्सटीन और राफेल गरजते हुए नजर आएंगे। आईएमएफ यहां पर एक जॉइंट एक्सरसाइज को पूरा करेगी। इस एक्सरसाइज को इनियोचोस तेईस नाम दिया गया है। वहीं ये साझा युद्धाभ्यास तुर्की के लिए सिरदर्द साबित हो सकता है। बुल्गारिया की मिलिट्री की तरफ से बताया गया है कि ये अभ्यास ग्रीक वायुसेना और रक्षा मंत्रालय के ग्रीक एयर टैक्टिक्स सेंटर के नेतृत्व में पूरा किया जाएगा। जॉइंट एक्सरसाइज अठारह अप्रैल से शुरू होकर 28 अप्रैल को खत्म होगी। भारत और ग्रीस के बीच पिछले कई सालों से बेहतर रक्षा संबंध है। दोनों देश रक्षा सहयोग को और आगे बढ़ाने के मकसद से इस अभ्यास को आयोजित करा रहे हैं। भारतीय वायुसेना अभ्यास में हिस्सा लेने के लिए पांच सुखोई थर्टी एम के आई फाइटर जेट्स को रवाना करने का मन बनाया है। कहा जा रहा है दोस्तों कि जेट्स ग्रीस और भूमध्य सागर पर कई जटिल अभियानों को अंजाम देंगे। साथ ही साथ आपको बता दें, जहां यूक्रेन के उप विदेश मंत्री की भारत को बड़ी नसीहत, pakistan और चीन का नाम लेकर कह दी ये बात। बता दें, यूक्रेन के उप विदेश मंत्री अमीन झापरोवा भारत के चार दिवसीय दौरे पर हैं। रशिया यूक्रेन युद्ध के बाद किसी यूक्रेनी मंत्री की ये पहली आधिकारिक यात्रा है। इस बीच एमीन झापरोवा ने चीन और pakistan के बहाने भारत को नसीहत दे दी है। मंगलवार को Indian Council of World Affairs को संबोधित करते हुए एमीन झापरोवा ने कहा, पिछले साल यूक्रेन पर रूसी आक्रमण से पहले की घटना इस बात का उदाहरण है कि खराब पड़ोसियों से कैसे निपटा जाना चाहिए। उन्होंने भारत को नसीहत देते हुए कहा कि भारत उन दुश्मनों को पहचाने जो सोचते हैं कि वो कुछ भी गलत करके बच निकल जाएंगे। एमिन झापरोवा का स्पष्ट इशारा चीन और pakistan की ओर था। जी हां, एमिन झापरोवा ने कहा कि भारत को भी पड़ोसी देश चीन और pakistan से दिक्कतें हैं। क्रीमिया प्रकरण भारत के लिए एक सबक है। जब भी किसी को गलती की सजा नहीं दी जाती है और उसे रोका नहीं जाता है तो ये बहुत बड़ा हो जाता है। यूक्रेन के उप विदेश मंत्री का यह इशारा पूर्वी लद्दाख और अरुणाचल प्रदेश में चीन के साथ चल रहे तनाव और pakistan के साथ क्षेत्रीय विवादों की ओर था। कई दौर की बातचीत के बाद भी पूर्वी लद्दाख क्षेत्र और अरुणाचल प्रदेश में चीनी सैनिक अक्सर यथास्थिति बदलने की कोशिश करते हैं, जैसा कि हमने शुरू में आपको खबर बताया चीन के बारे में। अब ऐसे में दोस्तों भारत को तो क्लियर है कि भारत को pakistan और China के साथ क्या करना है, लेकिन जिस प्रकार से यूक्रेनी उप विदेश मंत्री ने यह बयान दिया और भारत को नसीहत दी है दोस्तों, क्या इसकी वाकई में जरूरत थी? आप लोग जो कहते हैं बताइएगा जरूर। चलते हैं एक और खबर की तरफ, जहां पहली बार कश्मीर में G20 बैठक होगी आयोजित। भारत के इस फैसले पर बौखलाया pakistan, लग गई shehbaz के मन में आग। बता दें, भारत सरकार ने जम्मू कश्मीर में G20 की बैठक कराने का फैसला किया है, जिस पर pakistan ने नाराजगी जाहिर की है। pakistan के विदेश मंत्रालय ने श्रीनगर में हो रही बैठक का विरोध करते हुए इसे निराशाजनक बताया है, कंडेम किया है। pakistan के विदेश मंत्रालय ने जम्मू कश्मीर और लद्दाख में G20 कार्यक्रम आयोजित करने के भारत के इस कदम को गैर जिम्मेदाराना करार देते हुए कहा कि भारत अपने स्वार्थी एजेंडे को आगे बढ़ाने के लिए फिर से एक महत्वपूर्ण अंतर्राष्ट्रीय समूह की अपनी सदस्यता का फायदा उठा रहा है। pakistan के विदेश मंत्रालय ने कहा कि भारत का यह नया गैर जिम्मेदाराना कदम संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के प्रस्तावों की सरासर अवहेलना और संयुक्त राष्ट्र चार्टर तथा अंतर्राष्ट्रीय कानून के सिद्धांतों का उल्लंघन है। pakistan इन कदमों की कड़ी निंदा करता है। गौरतलब है कि G20 प्लान के मुताबिक श्रीनगर में 22 और 23 मई को टूरिज्म पर वर्किंग ग्रुप की बैठक होगी। पहली बार जम्मू कश्मीर में G20 की बैठक होगी। आर्टिकल 370 हटने के बाद यहां पहली इंटरनेशनल समिट होने जा रही है। pakistan के विदेश मंत्रालय ने कहा है कि ऐसे देश के लिए जिसके पास खुद के बारे में और दुनिया में अपनी जगह के बारे में एक भव्य दृष्टि है। भारत ने एक बार फिर दिखाया है कि वो अंतर्राष्ट्रीय समुदाय के एक जिम्मेदार सदस्य के रूप में कार्य करने में असमर्थ है। यानी कि दोस्तों, आप pakistan के इन बयानों से क्लियर समझ पा रहे होंगे कि कितनी बड़ी और तगड़ी आग pakistan को लगी है और झल्ला गया है, बौखला गया है pakistan, क्योंकि pakistan को लग रहा है कि जम्मू कश्मीर में अगर ये G20 की बैठक हो गई तो वो आधिकारिक तौर पर पूरा विश्व मान लेगा कि वो भारत का है और उसको इसी बात का दुख है दोस्तों। साथ ही साथ ये भी दुख है कि पूरा विश्व जान लेगा कि जम्मू कश्मीर में लोग शांति से रह रहे हैं, किसी का किसी के साथ कोई बैर नहीं है, हर तरीके से लोग अच्छी जिंदगी जी रहे हैं। 4G के बाद अब 5G network भी उनको मिलने जा रहा है। ऐसे में pakistan इन्हीं सब चीजों से झल्ला गया है दोस्तों, जबकि pakistan को भी पता है कि वही भारत से अलग हुआ है, ना कि pakistan से भारत। उसके बावजूद भी जम्मू कश्मीर को अपना हिस्सा बताता है pakistan. अब ऐसे में आप लोग क्या करारा जवाब देने वाले हैं pakistan को, बताइएगा जरूर। चलते हैं एक और खबर की तरफ, जहां अरुणाचल भारत का अभिन्न हिस्सा था, है और रहेगा। जी हां, amit shah के दौरे को लेकर चीन की आपत्ति पर अरिंदम बागची का लेटेस्ट बयान। बड़ी खबर बता दें, भारत के केंद्रीय गृह मंत्री amit shah जी परसों सोमवार को अरुणाचल प्रदेश के दौरे पर गए थे। यहां उन्होंने भारतीय तिब्बत सीमा पुलिस के एक कार्यक्रम में हिस्सा लिया था, आप सभी जानते होंगे। इस दौरान उन्होंने चीन को खरी खरी सुनाई थी। amit shah के इस दौरे को लेकर चीन के अधिकारियों ने आपत्ति जताई थी। अब दोस्तों भारतीय विदेश मंत्रालय ने भी चीन को खरी खरी सुनाई है। जी हाँ दोस्तों, अभी की लेटेस्ट खबर हम आपको बता रहे हैं। विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता अरिंदम बागची ने कहा कि हम चीन के अधिकारियों के द्वारा की गई टिप्पणी को पूरी तरह से खारिज करते हैं। अरुणाचल प्रदेश भारत का था, है और रहेगा, वो हमेशा भारत का अभिन्न अंग बना रहेगा। उस पर सिर्फ और सिर्फ हमारा अधिकार है। ऐसी यात्राओं पर आपत्ति करने का कोई कारण नहीं है और ऐसा करने से वास्तविकता बदल नहीं जाएगी। बागची ने शाह की अरुणाचल प्रदेश की यात्रा पर मीडिया के सवालों पर प्रतिक्रिया में यह बात कही है। बहरहाल दोस्तों, अगर आप भी मानते बिल्कुल सटीक जवाब दिया गया है China को, तो अपनी राय अवश्य दीजिएगा। चलते अगली खबर की तरफ, जहां ताइवान पहुंचने से पहले ही अमेरिकी सेना को उड़ा देंगी हमारी किलर मिसाइलें। जी हां, चीन ने दे दी है ऐसी वाली बड़ी धमकी अमेरिका को। बता दें, ताइवान पर चीन हमेशा से अपना दावा करता रहा है। वहीं अमेरिका और उसके सहयोगी ताइवान के मुद्दे को बातचीत से सुलझाने को कहते हैं। ताइवान के मुद्दे पर अब चीन ने अमेरिका को ऐसी धमकी दे दी है दोस्तों, कोई भी सुनकर हैरान हो जाएगा। दरअसल ताइवान के करीब अमेरिका की मौजूदगी ज्यादातर उसके युद्धपोत और एयरक्राफ्ट कैरियर के कारण है। चीन ने कहा है कि ताइवान की मदद के लिए पहुंचने से पहले ही उसकी कैरियर किलर मिसाइलें अमेरिकी सेना को डुबो देंगी। चीन की इस तरह की धमकी ने दुनिया में तीसरे विश्व युद्ध का खतरा बढ़ा दिया है। चीन की सेना ने तीन दिन ताइवान के करीब युद्धाभ्यास किया है। युद्धाभ्यास खत्म होने के बाद भी चीन के युद्धपोत और फाइटर जेट ताइवान के चारों ओर घूम रहे हैं। चीन का यह युद्धाभ्यास ताइवान के राष्ट्रपति त्साई इंग वेन की अमेरिका यात्रा के बाद हुआ है। इतना ही नहीं दोस्तों, दक्षिण चीन सागर में चीनी सेना ने की बारूदी बारिश तो भड़क उठी ताइवान की राष्ट्रपति कर दिया पलटवार। बता दें, ताइवान के राष्ट्रपति साई इंग-वेन ने ताइवान जल डमरू मध्य में चीन के सैन्य अभ्यास की निंदा करते हुए मंगलवार को कहा कि चीन ने एशिया का एक बहुत बड़ा देश होने के नाते ज़िम्मेदारी भरा व्यवहार नहीं किया। चीन का तीन दिवसीय व्यापक अभ्यास सोमवार को समाप्त हुआ। अमेरिकी प्रतिनिधि सभा के अध्यक्ष केविन मैकार्थी की ताइवान की राष्ट्रपति साई इंगवेन से पिछले सप्ताह कैलिफ़ोर्निया में मुलाकात के बाद चीन की ओर से यह आक्रामक कार्रवाई की गई, जिसके बाद दोस्तों साई इंग-वेन ने संक्षिप्त बयान में कहा कि एक राष्ट्रपति के तौर पर मैं दुनिया के अपने देश का प्रतिनिधित्व करती हूँ, भले ही वो सहयोगी देशों की यात्रा हो या किसी यात्रा के दौरान अमेरिका में रुकना और अपने विदेशी दोस्तों से बातचीत करना, ये न केवल कई वर्षों से जारी है, बल्कि ये ताइवान के लोगों की साझा आकांक्षाएँ भी है। उन्होंने कहा कि हालाँकि चीन ने इसका इस्तेमाल सैन्य अभ्यास करने, ताइवान जल डमरू मध्य और क्षेत्र में अस्थिरता उत्पन्न करने के लिए किया। क्षेत्र में एक बड़ा देश होने के नाते उसका ये रवैया नहीं होना चाहिए था। चलते अगली खबर की तरफ़, जहाँ युगांडा में जयशंकर जी ने कहा कि G20 में ग्लोबल साउथ की चिंताओं को रखेगा अपना भारत। जी हाँ, विदेश मंत्री जयशंकर जी ने मंगलवार को कहा कि भारत G20 की अपनी अध्यक्षता का उपयोग इस प्रभावशाली मंच को वैश्विक आर्थिक विकास के इसके लक्ष्य पर केंद्रित रखने में करना चाहेगा। युगांडा में भारतीय मामलों पर संसदीय मंच के सदस्यों को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा कि भारत की G20 की अध्यक्षता इस रूप में अलग है कि अब तक समूह के किसी अन्य अध्यक्ष ने ग्लोबल साउथ के सभी देशों से परामर्श करने की कोशिश नहीं की। उल्लेखनीय है कि ग्लोबल साउथ में एशिया, अफ्रीका और दक्षिण अमेरिका के देश आते हैं। ग्लोबल साउथ के देशों को नव औद्योगिकीकृत और औद्योगिकरण की प्रक्रिया में शामिल देशों के रूप में वर्णित किया जाता है और उनमें से ज़्यादातर देश उपनिवेश रह चुके हैं। भारत G20 की अपनी अध्यक्षता के तहत इसके ढांचे में ग्लोबल साउथ की चिंताओं को शामिल करने की कोशिश करेगा। चलते हैं एक और खबर की तरफ़, जहाँ क्या ईरान पर हमला करने की तैयारी कर रहा है इजराइल, भारत के लिए क्यों है ये बड़ी मुश्किल। बता दें, बीते कुछ दिनों में सीरिया में संदिग्ध इजरायली हवाई हमलों में दो ईरानी सैन्य सलाहकार मारे गए हैं। हमले के बाद क्षेत्रीय तनाव को बढ़ता देख अस्थायी रूप से देश के दो सबसे बड़े हवाई अड्डों की सेवाएँ पूरी तरह से ठप कर दी गई हैं। इजराइल के हमले के बाद इंटरनेशनल मीडिया में यह चर्चा है कि इजराइल ईरान पर आगे और भी हमला करने वाला है, तो वहीं ईरान भी हमले का बदला लेने की तैयारी कर रहा है। टाइम्स ऑफ़ इजराइल की एक रिपोर्ट में पश्चिमी खुफिया अधिकारियों के हवाले से कहा गया है कि ईरान की आईआरजीसी की एरोस्पेस फोर्स फारस की खाड़ी और अरब सागर से गुजरने वाले जहाजों पर ड्रोन हमले शुरू करने की तैयारी कर रहा है। आईआरजीसी से जुड़े एक ईरानी राजनीतिक रणनीतिकार ने टाइम्स ऑफ़ इजराइल अखबार को बताया है, इससे पहले भी सीरिया में हुए हमलों को बदला लेने की योजना बनाई गई थी। साथ ही साथ दोस्तों बात करें एक और बड़ी खबर की, जहाँ पर व्लादिमीर पुतिन की बिगड़ती जा रही है तबीयत, डॉक्टर्स भी है चिंतित, आँखों से दे रहा धुंधला दिखाई, जीभ भी हो जा रही है सुन्न। बता दें, पिछले साल रशिया यूक्रेन युद्ध की शुरुआत से ही रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन का स्वास्थ्य चर्चा का विषय रहा है। ताजा रिपोर्ट के अनुसार पुतिन की तबीयत हाल के दिनों में ठीक नहीं है, उनका स्वास्थ्य बेहद खराब है, जो डॉक्टरों के लिए सिरदर्द बना हुआ है। मेट्रो की एक रिपोर्ट के अनुसार रूसी राष्ट्रपति के सिर में तेज दर्द बना रह रहा है। इसके साथ ही उन्हें धुंधला दिखाई दे रहा है और जीभ सुन्न पड़ जा रही है। putin के इस हाल पर उनकी देखभाल करने वाले डॉक्टर भी चिंतित हैं। putin को लेकर यह रिपोर्ट तब है जब उनकी बिगड़ती स्वास्थ्य स्थिति को लेकर तरह तरह की अफवाहें चल रही हैं। रिपोर्ट में आगे कहा गया है कि putin के दाहिने हाथ और पैर में सुन्नपन है। उन्होंने खुद इस बात को डॉक्टरों को बताया है। रिपोर्ट के अनुसार डॉक्टरों ने putin को प्राथमिक उपचार के बाद दवा लेने और आराम करने की सलाह दी है। हालांकि putin डॉक्टरों की सलाह को नजरअंदाज कर लगातार काम कर रहे हैं। मीडिया रिपोर्ट के अनुसार putin की स्थिति में थोड़ा सुधार हुआ है, जिससे डॉक्टरों की टीम थोड़ी कम चिंतित है। ऐसे में दोस्तों आप लोग get well soon Vladimir Putin जरूर कह दीजिएगा, जैसा कि इनका भारत के साथ अच्छे संबंध है। चलते हैं और खबर की तरफ, जहां पीओके के प्रधानमंत्री सरदार तनवीर इलियास पर बहुत बड़ा एक्शन, अदालत ने अयोग्य ठहराया, shehbaz की शरण में पहुंचे। बता दें pakistan अधिकृत कश्मीर यानी पीओके के कथित प्रधानमंत्री सरदार तनवीर इलियास को हाई कोर्ट की फुल बेंच ने मंगलवार को विधानसभा का सदस्य होने के लिए अयोग्य घोषित कर दिया। अवमानना के मामले में उन्हें अयोग्य ठहराया गया है। तनवीर इलियास को सोमवार को अदालत की ओर से नोटिस जारी किया गया था। सार्वजनिक भाषणों में न्यायपालिका के बारे में उन्हें उनके अपमानजनक भाषण के संबंध में स्थिति साफ करने को कहा गया था। नोटिस उनके प्रमुख सचिव के माध्यम से दिया गया था। इलियास को मंगलवार को हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के समक्ष अलग अलग पेश होने के लिए कहा गया था। हाल ही में एक कार्यक्रम के दौरान इलियास ने अप्रत्यक्ष रूप से न्यायपालिका पर उनकी सरकार के कामकाज को प्रभावित करने और स्थगन आदेशों के जरिए कार्यपालिका के क्षेत्र में हस्तक्षेप करने का आरोप लगाया था। अब ऐसे में दोस्तों पीओके के प्रधानमंत्री जो एक तरीके से भारत को लेकर कभी भी गलत बयान नहीं देते हैं दोस्तों, और आपको कुछ समय पहले की खबर याद होगी जब पीओके के लोग और पीओके के सरकार ने संसद में भारत के साथ कॉरिडोर जोड़ने तक की बात कह दी थी। हो सकता है shehbaz शरीफ इन्हीं सब का बदला ले रहे हो। चलते हैं अगली खबर की तरफ, जहां pakistan से ही जुड़ी खबर है, जहां आईएमएफ के सामने भीख मांग रहा pakistan, यूक्रेन को हथियार बेचकर अरबों डॉलर कमा रही सेना खुली पोल। बता दें कर्ज में डूबा pakistan अपने इतिहास के सबसे खराब आर्थिक संकट से जूझ रहा है। आटे की वजह से भगदड़ में होने वाली मौत हो या फिर रमजान के मौके पर महंगे फल और सब्जी, ये खबरें अब आम सी लगने लगी हैं। इस सबसे बड़े संकट के बीच ही पाकिस्तानी सेना से जुड़े ऐसे सबूत सामने आए हैं जो ये बताने के लिए काफी हैं कि किस तरह से pakistan की आर्मी ने भारी मात्रा में हथियारों और गोला बारूद यूक्रेन को बेचकर ज्यादा से ज्यादा फायदा कमाया है। pakistan ने पश्चिमी देशों के रास्ते इन हथियारों को यूक्रेन भेजा है। दिलचस्प दोस्तों बात यह है कि जिस समय pakistan रशिया से आटा ले रहा था उसी समय उसके दुश्मन के हथियार सप्लाई कर रहा था। जी हाँ, pakistan हमेशा से दावा करता आया है कि वो यूक्रेन के युद्ध में तटस्थ है, लेकिन जो डॉक्यूमेंट सामने आए हैं वो कुछ और ही बताते हैं। वेबसाइट द न्यू इंडियन के हाथ कुछ ऐसे दस्तावेज लगे हैं जो इस देश के असली चेहरे को सामने लाते हैं। द न्यू इंडियन के पास मौजूदा बिल के अनुसार इस साल फरवरी और मार्च के बीच बयालीस हजार एक सौ बाईस M M B M twenty one multi barrel rocket launcher Pakistan से भेजे गए थे। ऐसे में दोस्तों अब देखना यह होगा कि इस पर पश्चिमी देश क्या एक्शन लेते हैं। बात करते हैं अगली खबर की, जहां PM Modi ने सिखों के लिए जो किया उससे खालिस्तान आंदोलन खात्मे की कगार पर, वित्त मंत्री से बोले अमेरिकी सिख। बता दें, अमेरिका में सिख समुदाय के प्रतिनिधियों ने सोमवार को भारत की वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण से मुलाकात की। यहाँ डेलीगेशन ने वित्त मंत्री से कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तरफ से सिख समुदाय के हितों में उठाए गए कदमों की वजह से अलगाववादी खालिस्तान आंदोलन खात्मे की कगार पर है। डेलीगेशन का नेतृत्व जसदीप यानी जस्सी सिंह और इसके अध्यक्ष कंवलजीत सिंह सोनी कर रहे थे। उन्होंने वित्त मंत्री को पारंपरिक सरोपा, फूलों का गुलदस्ता और स्मृति चिन्ह देकर उनका सम्मान किया। बीते नौ वर्षों में सिख समुदाय के लिए उठाए गए कदमों और सिखों की कई मांगों को लागू करने के लिए डेलीगेशन ने मोदी सरकार की तारीफ की। जस्सी सिंह ने यह भी कहा कि प्रधानमंत्री के कदमों की वजह से खालिस्तान आंदोलन अब फुस हो चुका है। उन्होंने कहा कि अब पूरे अमेरिका में कुछ एक खालिस्तानियों को छोड़कर कुछ नहीं बचा है। इनकी वजह से ही सिख समुदाय को खराब नाम मिलता है। डेलीगेशन ने कहा कि सिख समुदाय राष्ट्रवादी है और अखंड भारत के साथ खड़ा है और सिखों से जुड़े सभी मुद्दे भारत के संविधान के तहत ही हल होंगे। ऐसे में मोदी जी की जमकर तारीफ की गई है दोस्तों, खास करके मोदी सरकार की। ऐसे में comment में लॉन्ग लिव मोदी जी आप लोग जरूर कह दीजिएगा दोस्तों। अगली खबर की बात करें जहां दिल्ली में फूटा कोरोना बम, 24 घंटे में 980 नए मामले, दो की मौत, 26 फीसदी पहुंची संक्रमण की दर। जी हां, दिल्ली में कोरोना की डराने वाली रफ्तार सामने आई है। राष्ट्रीय राजधानी में बीते 24 घंटे में कोरोना के 980 नए मामले सामने आए हैं, जबकि दो मरीजों की संक्रमण से मौत हो गई है। चिंताजनक बात यह है कि संक्रमण दर 26 फीसदी पहुंच गई है। स्वास्थ्य विभाग की ओर से साझा किए गए आंकड़ों के अनुसार दिल्ली में मंगलवार को पॉजिटिविटी रेट में बहुत बड़ा उछाल देखा गया। ये पच्चीस दशमलव नौ आठ फीसदी दर्ज की गई। इसका अर्थ है कि हर चार सैंपल में से एक कोविड पॉजिटिव पाया जा रहा है। परेशान करने वाली बात यह है कि दिल्ली में कोरोना से हो रही मौतों का सिलसिला थम नहीं रहा है। बीते 24 घंटों के दौरान दिल्ली में कोरोना से दो और लोगों की मौतें हुई हैं। इतना ही नहीं दोस्तों, महाराष्ट्र से भी बड़ी खबर आ रही है, जहां महाराष्ट्र में कोरोना के मामलों ने पकड़ी रफ्तार, सामने आए 242 मामले। ये मुंबई की बात है दोस्तों, नागपुर में 105 मामले, पुणे में अंठावन और नवी मुंबई में संतावन मामले सामने आए हैं। बात करते हैं अगली खबर की, जहां amit shah ने कहा कांग्रेस उस प्रधानमंत्री की कब्र खोदना चाहती है जिन्होंने भारत को पूरी दुनिया में मशहूर किया। जी हां, कांग्रेस के उस प्रधानमंत्री को कब्र खोदने वाले बयान का जवाब देते हुए amit shah जी ने कांग्रेस पर पलटवार किया। केंद्रीय गृह मंत्री amit shah जी कल असम के डिब्रूगढ़ पहुंचे, जहां उन्होंने भारतीय जनता पार्टी के कार्यालय का शिलान्यास किया। इस दौरान उन्होंने वहां मौजूद हजारों कार्यकर्ताओं को संबोधित किया। उन्होंने अपने संबोधन में कांग्रेस पार्टी पर जमकर हमला बोला। उन्होंने कहा कि कांग्रेसी उस प्रधानमंत्री की कब्र खोदना चाहते हैं जिसने भारत को पूरी दुनिया में मशहूर किया और जिसने पूर्वोत्तर में आतंकवाद का खात्मा किया। amit shah ने आगे कहा कि जिसने भारत को सुरक्षित किया, उत्तर पूर्व से आतंकवाद को समाप्त किया, उत्तर के विकास को गति दी, पचास से अधिक बार जाकर जो कोई जो कई प्रकार की योजना को उत्तर पूर्व में लाए, उस पीएम के लिए ये कांग्रेसी कह रहे हैं कि मोदी तेरी कब्र खुदेगी। ऐसे में दोस्तों amit shah जी ने बिल्कुल सटीक जवाब देते हुए विपक्षियों को घेरा है। ऐसे में आप क्या कहना चाहेंगे, अपनी राय अवश्य दीजिएगा।
साथ ही साथ दोस्तों, कश्मीर से कन्याकुमारी तक सड़क की तैयारी, नितिन गडकरी ने कहा 2024 तक पूरा होगा ये सपना। बता दें, भारत का कोना कोना अब सड़क मार्ग और आसान होने जा रहा है। केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी जी ने सोमवार को कश्मीर से कन्याकुमारी तक राह आसान करने का वादा कर दिया। उन्होंने संभावनाएं जताई है कि कश्मीर से कन्याकुमारी तक राजमार्ग होने का सपना अगले साल की शुरुआत तक पूरा हो जाएगा। गडकरी ने यहां संवाददाताओं के साथ बातचीत में ये बात कही। कश्मीर से कन्याकुमारी तक सड़क मार्ग होना एक सपना था, लेकिन रोहतांग से लेकर लद्दाख तक के रास्ते में चार सुरंगें बनाई जाएंगी। लेह से हम करगिल आएंगे और जोजिला एवं जेड मोड़ सुरंगों का हिस्सा बनेंगे। बहरहाल दोस्तों, आपके इस पर जो भी निजी राय हो बताइएगा जरूर। और नितिन गडकरी जी को आप लोग कैसा नेता मानते हैं दोस्तों बताना मत भूलिएगा। देखते हैं भारत की जनता इनको लेकर क्या अपना राय देती है। और ऐसे में ये थी अब तक की सारी बड़ी खबरें। आपको हमारी खबर कैसी लगी? आशा करता हूं दोस्तों बहुत अच्छी लगी होगी। अगर थोड़ी भी अच्छी लगी है तो इस वीडियो का भी अपने भाई बंधुओं में व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर के जरिए पूरे भारत में शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और अभी कर दीजिए इस वीडियो को लाइक, चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब, बेल आइकन दबाइए, साथ ही comment बॉक्स में लिख दीजिएगा जय हिंद जय भारत। तो मिलते हैं आपसे अगली बड़ी खबर में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद साथ देने के लिए, साथ बने रहने के लिए। जय हिंद जय भारत।